नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Prime TV और मैं कीर्ति लेकर हाजिर हूं पहाड़ समाचार। लेकिन उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। अल्मोड़ा पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री trivendra singh rawat, कार्यकर्ताओं ने किया जोरदार स्वागत। भारी बारिश की वजह से भूस्खलन ने बढ़ाई लोगों की मुश्किलें, आम जनजीवन हुआ तहस नहस। Uttarakhand में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 118 नए मामले सामने आए, तीन मरीजों की हुई मौत। अचानक बुलाई गई मंत्रिमंडल की बैठक, चारधाम यात्रा तीसरी लहर पर होगी चर्चा। पबजी बना मौत की वजह, दो बच्चों में हुआ विवाद, एक बच्चे की हुई मौत। तो करते हैं शुरुआत Uttarakhand की खास खबरों के साथ। मुख्यमंत्री tirath singh rawat ने अचानक प्रदेश मंत्रिमंडल की बैठक बुलाई है। माना जा रहा है कि कोविड महामारी की तीसरी लहर और चारधाम यात्रा पर उच्च न्यायालय के हाल ही में दिए गए निर्देशों के क्रम में ये बैठक बुलाई गई है। सचिवालय में होने वाली इस बैठक में चारधाम यात्रा की तैयारियों पर चर्चा होगी। इसके संबंध में निर्णय लिया जाएगा। राज्य सरकार 1 जुलाई से चरणबद्ध ढंग से यात्रा शुरू करने का निर्णय ले चुकी है। 11 जुलाई से राज्य के लोगों के लिए यात्रा खोलने की तैयारी है, लेकिन एक जनहित याचिका पर उच्च न्यायालय ने राज्य सरकार को यात्रा टालने या यात्रा तिथि को आगे बढ़ाने को कहा है। तो अचानक बैठक बुलाई गई जिसमें चारधाम यात्रा को लेकर निर्णय लिया गया है। सचिवालय में होने वाली बैठक में चारधाम यात्रा की तैयारियों पर चर्चा होगी, इस संबंध में निर्णय लिया जाएगा। तीसरी लहर को लेकर भी चर्चा होगी। वहीं राज्य सरकार 1 जुलाई से चरणबद्ध ढंग से यात्रा शुरू करने का निर्णय ले चुकी है। 11 जुलाई से राज्य के लोगों के लिए यात्रा खोलने की तैयारी है, लेकिन एक जनहित याचिका पर उच्च न्यायालय ने राज्य सरकार को यात्रा टालने या यात्रा तिथि को आगे बढ़ाने को कह दिया है। मुख्यमंत्री tirath singh rawat ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि कोविड की तीसरी लहर को देखते हुए मुख्यमंत्री आवास को इलाज के लिए तैयार करने जा रहे हैं। इसके अलावा हर जिले में डीएम और सीएमओ को कहा गया है कि 2 से 3 होटलों को इसके लिए तैयार रखें। एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम ने भी मृतकों का दाह संस्कार कराया। उन्होंने कहा कि अब तीसरी लहर से निपटने के लिए सरकार पूरी तरह से तैयार है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी।
थर्ड वेव के लिए हम पूर्ण रूप से तैयार हैं, हमको कोई दिक्कत नहीं होगी। इतनी तैयारियां हम लोग कर चुके हैं। और मैं आप सबसे बताना चाहता हूं कि दो हमने डीआरडीओ की ओर से 500 बेड के जॉली अपना जो एम्स है इसके आईडीपीएल, हल्द्वानी तिवारी मेडिकल कॉलेज, दोनों जगह और आज वो इस प्रकार की सुविधाजनक हॉस्पिटल तैयार हुए हैं कि उनमें बच्चों के लिए और साथ में उनके साथ में केवल वही नहीं होगा तो माता पिता भी एक और होगा, उसके लिए भी हमने व्यवस्था दी है। ऐसे और भी हॉस्पिटल हमने खड़े कर लिया। और मैं आप आज को और एक और बता देना चाहता हूँ, मेरा मुख्यमंत्री जो आवास है वो भी मैं कोविड के लिए तैयार करने जा रहा हूँ, थर्ड वेव के लिए। ये मैं नई बात आपको कह रहा हूँ। जो भी जिस तरह की हमको तैयारी करनी पड़ेगी, इवन यही नहीं तो मैंने हर डिस्ट्रिक्ट में कह दिया जिलाधिकारी को, सीएमओ को, एक एक होटल एक नहीं दो तीन तैयार रखना पड़े तो तैयार रखो, बहुत जगह ये सब।
तो CM तीरथ सिंह रावत का बड़ा बयान सामने आया है, जिसके लिए उन्होंने कहा है कि तीसरी लहर के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। तो कोविड की तीसरी लहर को देखते हुए मुख्यमंत्री आवास को इलाज के लिए तैयार करने जा रहे हैं। इसके अलावा हर जिले में डीएम और सीएमओ को कहा गया है कि दो से तीन होटलों को इसके लिए तैयार रखें। उत्तर प्रदेश के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड एटीएस की कार्रवाई में धर्म परिवर्तन कराने वाले गिरोह के सरगना उमर गौतम की गिरफ्तारी के बाद मतांतरण की जांच की आज पंतनगर तक पहुंच गई है। वहीं एटीएस के भी पंतनगर पहुंचने की संभावना जताई जा रही है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक एजेंसियों को इस तरह के मामलों के इनपुट जुटाने के निर्देश दिए गए हैं। लखनऊ एटीएस के धर्मांतरण करने वाले गिरोह से जुड़े लोगों की गिरफ्तारी के बाद उनका नैनीताल यूएस नगर कनेक्शन भी मिला है। टीम जहां धर्मांतरण को लेकर लोगों को गिरफ्तार किया गया है। धर्मांतरण करने लोगों की गिरफ्तारी के बाद उनका नैनीताल यूएस नगर कनेक्शन भी मिला है। नैनीताल हाईकोर्ट ने हरिद्वार महाकुंभ के दौरान covid 19 जांच फर्जीवाड़े में फंसे डॉक्टर लालचंदानी लैब दिल्ली की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई के बाद उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने 26 जून को आईओ के समक्ष पेश होने के निर्देश दिए हैं। कोर्ट ने उन्हें जांच में सहयोग करने को भी कहा है। मामले के अनुसार लैब की ओर से आंचल गुप्ता, लालचंदानी, अर्चन लालचंदानी और मोहित लालचंदानी ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर अपनी गिरफ्तारी पर रोक लगाने व उनके खिलाफ दर्ज एफआईआर को निरस्त करने की मांग की थी।
मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने देहरादून के आईटी पार्क में senior citizen national helpline elder line चौदह सौ चौदह हजार पाँच सौ सड़सठ का शुभारंभ किया। इस अवसर पर वर्चुअल माध्यम से जिलाधिकारी गढ़वाल डॉक्टर विजय कुमार जोगदंडे, मुख्य विकास अधिकारी आशीष भटगाई सहित अन्य अधिकारियों ने विकास भवन वीसी कक्ष पौड़ी से प्रतिभाग किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के अनुरूप ये हेल्पलाइन बुजुर्गों की समस्याओं के निदान के लिए सहायक होगा। Uttarakhand में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के 118 नए मामले सामने आए हैं। वहीं तीन मरीजों की मौत हुई है। इसके अलावा आज 250 मरीजों की ठीक होने के बाद उन्हें घर भेज दिया गया। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी बुलेट आंकड़ों के अनुसार गुरुवार को पच्चीस हजार पाँच सौ अस्सी सैंपल की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई। प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या उनतालीस हजार दो सौ पैंतालीस हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री trivendra singh rawat अल्मोड़ा पहुंचे, जहां सर्किट हाउस में भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। अल्मोड़ा पहुंचने पर उन्होंने कहा कि वो पार्टी कार्यकर्ताओं से मुलाकात करने आए हैं और मुख्यमंत्री के चुनाव को लेकर कहा कि कानूनी कोई समस्या नहीं है और चुनाव आयोग ही इसका फैसला कर सकता है।
अब देखिए, ऐसा है कि चुनाव का फैसला ये चुनाव आयोग को करना है, वो एक स्वायत्तशासी संस्था है और उनको निर्णय लेना है, लेकिन कानूनी कोई ऐसी बाध्यता नहीं है कि चुनाव।
Uttarakhand में मानसून की सक्रियता कुछ सुस्त है। ज्यादातर इलाकों में चटक धूप खिल रही है। हालांकि मौसम विभाग ने आज यानी शुक्रवार को दून और नैनीताल समेत पांच जिलों में तेज हवा के साथ बौछार की संभावना जताई है। इसके साथ ही कुछ इलाकों में गरज के साथ आकाशीय बिजली चमकने को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया गया। उधर पर्वतीय क्षेत्रों में बारिश के कारण बनी दुश्वारियां कम नहीं हो रही हैं। दर्जनों मार्गों पर भूस्खलन के कारण आवाजाही बाधित है। बीते कुछ दिनों से भारी बारिश के चलते पर्वतीय इलाकों में भारी भूस्खलन हो रहा है, जिससे लोगों के खेत खलिहानों में आने जाने की सड़कों और पैदल रास्तों पर पेयजल व्यवस्था और संचार और विद्युत आपूर्ति को तहस नहस करके रख दिया है। इससे बारिश के दरमियान हुए भूस्खलन के स्थानों पर और अधिक खतरा पैदा हो गया है। इसी के चलते यहाँ माणा गांव के ऊपर ऊपरी गांव से आए बरसाती नाले ने निकासी नहीं मिलने के कारण जमीन के अंदर समाकर भारी भूस्खलन कर डाला।
कलियर में एक खनन ठेकेदार से मारपीट और लूट का मामला सामने आया है। पीड़ित का कहना है कि उसने डीएम से इजाजत लेने के बाद मिट्टी उठवाने का काम शुरू किया था, जहां मौके पर पहुंचकर साजिद उर्फ रज्जू ने अपने साथियों के साथ मुझ पर हमला बोल दिया और मेरे एक लाख पैंतीस हजार रुपए भी लूट लिए। साथ ही मुझे जान से मारने की भी धमकी दी है। फिलहाल पीड़ित ने पुलिस में तहरीर देकर न्याय की गुहार लगाई है। रुड़की की गंगनहर कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत पबजी खेलने को लेकर हुए विवाद में एक बच्चे की मौत हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने बच्चे के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए रुड़की सिविल अस्पताल भेज दिया है। रुड़की सीओ बहादुर सिंह चौहान भी घटनास्थल पर मुआयना करने के लिए पहुंचे। जानकारी के मुताबिक रुड़की की गंगनहर कोतवाली क्षेत्र के इब्राहिमपुर गांव में कूड़ा बिनने का काम करने वाले दो बच्चों में पबजी गेम खेलने को लेकर विवाद हुआ था। विवाद इतना बढ़ गया कि आपस में झगड़ा शुरू हो गया। इसी दौरान एक बच्चे के गले पर नोकीली चीज लगने से उसकी मौके पर ही मौत हो गई। सूचना पर पहुंची गंगनहर कोतवाली पुलिस ने बच्चे के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। रुड़की सिविल अस्पताल भेजा गया है पोस्टमार्टम के लिए और घटना की जांच शुरू कर दी गई है। जिलाधिकारी रुद्रप्रयाग मनुज गोयल ने जिला गंगा संरक्षण समिति की बैठक ली। बैठक में अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। उन्होंने गंग नगर पालिका व नगर पंचायतों के अधिशासी अधिकारियों से उनके संबंधित नगरीय क्षेत्रों में कुल मकानों, परिवारों सहित कुल आबादी के विषय में जानकारी मांगी। साथ ही शमशान घाट, मुर्दागृहों में होने वाले शवदाह की मॉनिटरिंग के आदेश दिए हैं। इस दौरान उन्होंने ऊखीमठ नगर पंचायत के अधिशासी अधिकारी के बैठक में न पहुंचने पर सख्त नाराजगी भी जताई। पाठ समाचार में फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे, आप कहीं मत जाइएगा। स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और हाँ, मेरे साथ देखते रहिए Prime TV.